अच्छा बच्चों, अब आ जाओ system of measurement of angles. तो एंगल्स के मेजरमेंट करने के तीन सिस्टम है बेसिकली। एक तो है डिग्री मेजर, जो कि ऑलरेडी आप जानते हो, दूसरा है ग्रेड मेजर, तीसरा है हमारा रेडियन मेजर। तो अब जो सबसे इंपॉर्टेंट जो है मेजरमेंट है वो है रेडियन मेजर। तो रेडियन किसे बोलते हैं वो हम अब डिटेल से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सेक्साजेसिमल सिस्टम। सेक्साजेसिमल सिस्टम या फिर उसे हम इंग्लिश सिस्टम भी बोलते हैं। इसमें क्या है कि एक राइट एंगल को 90 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया गया है और उसे एक पार्ट को क्या बोला, 1 डिग्री। ठीक है, इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब राइट एंगल ऑलरेडी आपको पता है किसे बोलते हैं, one quarter revolution of a circle. जैसे ही हमारे पास एक सर्कल है, ठीक है, इस सर्कल के एक क्वार्टर रिवॉल्यूशन को, ये एक क्वार्टर रिवॉल्यूशन हो गया तो ये 90 डिग्री हो गया। अब इस 90 डिग्री को क्या, ये एक राइट एंगल हो गया, इस राइट एंगल को क्या हुआ, ऐसे ऐसे करके ना 90 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया गया, ऐसे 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 करके, ऐसे ऐसे करके यहाँ पे 90 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया गया। अब इसके एक पार्ट, ये जो एक पार्ट हुआ ना, एक पार्ट, ये जो एक पार्ट हुआ, इसको हमने क्या बोल दिया, 1, और ऊपर ऐसे एक छोटा सा गोल, इसको हमने बोला 1 डिग्री। ठीक है, तो राइट एंगल में क्या हो गया कि एक, ये 1 डिग्री किसे हम बोलेंगे, 1 डिग्री को हम बोलेंगे कि एक राइट एंगल को हमने 90 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया और उसके एक पार्ट को 1 डिग्री बोल दिया। तभी तो 1 राइट एंगल क्या होता है, 1 राइट एंगल किसके इक्वल होता है, 90 डिग्रीज के इक्वल होता है। ठीक है, ये आगे बात समझ में। फर्दर हमने क्या किया कि ये जो हमारा 1 डिग्री आया ना, ये 1 डिग्री, ये जो ऐसे करके 1 डिग्री आया, इस 1 डिग्री को हमने फर्दर डिवाइड किया फिर कितने पार्ट्स में, 60 इक्वल पार्ट्स में, ऐसे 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 करके 60 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया। फिर उसके एक पार्ट को क्या बोल दिया, 1 मिनट। मिनट वो घड़ी वाला मिनट नहीं, ठीक है, मिनट बोलने का मतलब क्या हुआ कि 1 डिग्री को फिर हमने फर्दर 60 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया, फिर उस एक पार्ट को हमने 1 मिनट बोल दिया। तो 1 डिग्री किसके इक्वल हो जाएगा, 60। और मिनट को कैसे लिखते हैं, 60 पे एक छोटा सा ऐसे करके डैश, तो ये क्या हो गया, 1 degree is equal to 60 minute. फिर जो 1 मिनट आया ना, फिर उस 1 मिनट को फिर हमने 60 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया, फिर उस एक पार्ट को क्या बोल दिया, 1 सेकेंड। तो 1 मिनट किसके इक्वल हो जाएगा, 60 सेकेंड के इक्वल हो जाएगा। सेकेंड पे हम क्या करते हैं, ऐसे दो डॉट, ये डॉट कह रहा हूं, दो डैश, ठीक है। तो ये आगे बात समझ में। तो यहाँ पे क्या बोला गया, 1 राइट एंगल 90 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया गया कॉल्ड 1 डिग्री, 1 डिग्री को 60 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया गया कॉल्ड 1 मिनट, एंड 1 मिनट को फिर 60 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया गया कॉल्ड 1 सेकेंड। तो 1 राइट एंगल किसके इक्वल होगा, 90 डिग्रीज के, 1 डिग्री किसके इक्वल होगा, 60 मिनट्स के, एंड 1 मिनट किसके इक्वल होगा, 1 मिनट किसके इक्वल होगा, वन मिनट सिक्सटी सेकेंड्स के, सॉरी ये सेकेंड्स लिखा है बच्चों, इसको करेक्ट कर लेना। एंड वन मिनट किसके इक्वल होगा? सिक्सटी सेकेंड्स के। तो ये क्लियर है। ये तो हो गया हमारा सेक्साजेसिमल सिस्टम जो ऑलरेडी आप जानते थे, अभी तक आप डिग्री जानते थे। यहाँ पे क्या ऐड हुआ है? मिनट और सेकेंड। अब आ जाता है सेंटीसिमल सिस्टम। सेंटीसिमल सिस्टम में ग्रेड होता है जो कि कभी हम यूज नहीं करेंगे पूरे अपने सिलेबस में, बट एक बार बस नाम सुन लो, ठीक है। इसका कोई यूज नहीं होता है। जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि केजी और पाउंड, तो पाउंड कहाँ यूज होता है? फॉरेन में, जैसे लंदन वगैरह में पाउंड यूज होता है, बट इंडिया में तो यूज नहीं होता। जो हमारा एसआई सिस्टम है वो एसआई सिस्टम क्या है? एसआई सिस्टम तो केजी है। कहीं भी चले जाओ केजी से काम, अगर तुम्हें केजी पता है तो तुम्हें केजी से काम चल जाए, केजी को तुम पाउंड में कन्वर्ट कर लोगे। तो इसी तरह से जो एंगल का जो मेजरमेंट है उसका एसआई सिस्टम जो है वो है रेडियन, डिग्री नहीं है। और ये जो ग्रेड व्रेड है ये सब कभी कुछ नहीं पूछता, बट एक बार सुन लो। वन राइट एंगल क्या हो गया? हंड्रेड इक्वल पार्ट्स में हमने उसे डिवाइड किया, उसे हमने बोल दिया वन ग्रेड। एक राइट एंगल को, जैसे अभी हमने एक राइट एंगल को नाइनटी इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करके एक पार्ट को क्या बोला था? वन डिग्री। यहाँ क्या करेंगे? हंड्रेड हंड्रेड में चलेगा। तो वन राइट एंगल को हंड्रेड इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया, उसे वन ग्रेड बोला। वन ग्रेड को फिर हमने क्या किया? हंड्रेड इक्वल पार्ट में डिवाइड किया, उसे हमने फिर वन मिनट बोल दिया। फिर वन मिनट को फिर अगेन हंड्रेड इक्वल पार्ट में डिवाइड किया, उसे हमने वन सेकेंड बोल दिया। तो वन राइट एंगल किसके इक्वल हो गया? हंड्रेड ग्रेड के। वन ग्रेड किसके इक्वल हो गया? हंड्रेड मिनट्स के। एंड वन मिनट किसके इक्वल हो गया? हंड्रेड सेकेंड्स के। क्लियर है? अब आ जाओ, ये इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट है। अब जो भी है हमारा काम चलेगा, ये सर्कुलर सिस्टम जिसे हम रेडियन मेजर बोलते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट यही है। सबसे पहले रेडियन मेजर को हम डिफाइन करते हैं। <clears throat> रेडियन मेजर में क्या बोला जा रहा है कि one radian written as one के ऊपर पावर ऐसे सी लिखते हैं। इसका क्या मतलब है? One radian is the measure of an angle subtended at the center of a circle by an arc of length equal to the radius of the circle. मतलब क्या हुआ कि वन रेडियन जो एंगल है उसका मेजरमेंट क्या होगा? हम किसी भी रेडियस का एक सर्कल बना ले, चाहे दस सेंटीमीटर का, एक लाख सेंटीमीटर का, एक करोड़ सेंटीमीटर का, कितने भी रेडियस का हम एक सर्कल बना ले। मान लो कि अगर हमने दस सेंटीमीटर रेडियस का एक सर्कल बना लिया तो हम उस सर्कल पे क्या करें, दस सेंटीमीटर का कहीं पर भी एक आर्क कट करें। ठीक है, इसको बोलने से अच्छा है कि मैं करके दिखाऊं, ज्यादा समझ में आएगा। हमने एक सर्कल बना लिया, मान लो दस सेंटीमीटर का एक सर्कल बना लिया, रेडियस इसका हमने क्या ले लिया, दस सेंटीमीटर। अब हमने क्या किया कि कहीं पे भी हमने आर्क कट किया, यहां से लेके यहां तक, ये रेडियस के का जो लेंथ है ना दस सेंटीमीटर, उसी टेन सेंटीमीटर का एक हमने आर्क कट किया। अब इसमें हमने क्या किया, आर्क के दोनों एंड पॉइंट से हमने सेंटर को ज्वाइन कर दिया।
तो ये जो एंगल बनाना सेंटर पे, ये 10 सेंटीमीटर हो गया, ये भी 10 सेंटीमीटर हो गया, तो ये जो एंगल बनाना थीटा, यही थीटा हमारा 1 रेडियन के इक्वल है, ये हमारा 1 रेडियन के इक्वल है। अब किसी बच्चे के दिमाग में क्या आएगा कि अच्छा 10 सेंटीमीटर का बना है तो ये एंगल है, एक अगर मैं सर्कल इतना बड़ा बना लूं, 20 सेंटीमीटर का सर्कल बना लूं, तो उसका मतलब एंगल चेंज हो जाएगा, तो मैं बोलूंगा नहीं चेंज होगा, ये एंगल थीटा चेंज नहीं होगा। अगर मान लो हमारा 1 रेडियन चेंज हो जाए तो वो फिर यूनिट ऑफ मेजरमेंट हो ही नहीं सकता है। अगर मान लो कि 1 केजी किसी कंट्री में कुछ और है, किसी कंट्री में कुछ और है, 1 केजी का जो वेट है कुछ और है, तो फिर वो यूनिट ऑफ मेजरमेंट तो हो ही नहीं सकता वेट का। वेट का यूनिट ऑफ मेजरमेंट नहीं हो सकता है ना। अगर मैंने बोला कि 1 radian is the measurement, unit of measurement of angle, इसका मतलब क्या है कि 1 रेडियन फिक्स है, वो वेरी नहीं कर रहा है। और 1 रेडियन को हमने डिफाइन कैसे किया है, डेफिनेशन क्या बोला है कि एक आर सेंटीमीटर, स्मॉल आर सेंटीमीटर का एक सर्कल लो, उसमें तुम क्या करो, आर सेंटीमीटर का एक आर कट करो सर्कल पे, और उस आर के दोनों एंड पॉइंट से सर्कल के सेंटर को ज्वाइन कर दो, तो जो एंगल फॉर्म होगा that angle is called 1 radian. अगर हमने क्या बोला कि एक हमने सर्कल ले लिया 20 सेंटीमीटर का, कहीं भी हमने 20 सेंटीमीटर कट किया, तो ये हमारा 20 सेंटीमीटर, इसको सेंटर से हमने ज्वाइन कर दिया, ये ओ हो गया, ये ए हो गया, ये बी हो गया, तो ये हमारा क्या हो गया, ये 20 सेंटीमीटर हो गया। तो ये जो एंगल थीटा बनाना है ये 1 रेडियन ही है, ये एंगल और ये एंगल सेम है, दोनों केस में थीटा 1 सेंटीमीटर है। इसका क्या मतलब है कि इन जनरल हम क्या बोले, हम इन जनरल बोले कि हमने आर सेंटीमीटर का एक सर्कल बनाया, उस पे आर सेंटीमीटर का आर कट किया, दोनों के एंड पॉइंट को हमने सर्कल के, ये आर सेंटीमीटर है, इसको अभी हम आगे प्रूफ करेंगे, अभी ये आर सेंटीमीटर है, तो ये जो एंगल थीटा है this is called 1 radian. तो 1 लिखा, एक छोटा सा पावर सी डाल दिया, is called 1 radian. तो क्लियर है ये बात। तो इसमें क्या बोला जा रहा है, 1 रेडियन रिटन एज, ऐसे लिखते is the measure of an angle subtended at the centre of a circle by an arc length equal to the radius of the circle. जैसे यहाँ देख लो, हमारे पास एक हमने सर्कल ले लिया, जनरल सर्कल ले लिया जिसका रेडियस are बोला, एक एपी आर्क कट किया जिसका क्या है हमारा मेजरमेंट किया आर, अब दोनों के एंड पॉइंट से सर्कल के सेंटर को ज्वाइन कर दिया, तो measurement of arc AP R है, ओ ए और ओ पी किसके इक्वल है, आर के इक्वल है, तो थीटा क्या हो गया हमारा 1 रेडियन हो गया। Since radian is chosen as the unit of measurement of an angle, therefore it should be a constant angle. Radian को हमने क्या किया है, चूज किया है as a unit of measurement of an angle, तो रेडियन क्या होना चाहिए, एक कांस्टेंट एंगल होना चाहिए, जो कि है। अब हम, हम लोग क्या करेंगे, पहला थ्योरम स्टार्ट करेंगे, radian is a constant angle, ये प्रूफ करेंगे कि रेडियन जो है ना हमारा एक कांस्टेंट एंगल है। तो उसके लिए क्या किया, जैसे ये देखो, ऐसे ये प्रूफ वगैरह आता नहीं है, बट एक बार देख लो। ये हमारे पास क्या एक हमने सर्कल लिया आर सेंटीमीटर का, तो ओ ए हमारा क्या हो गया, रेडियस हो गया, ओ बी क्या हो गया, रेडियस हो गया, ओ पी रेडियस हो गया। फिर हमने क्या किया, एक आर सेंटीमीटर का, का आर्क कट किया एपी, आर सेंटीमीटर का आर्क कट किया एपी, फिर एपी के पी और ए दोनों एंड पॉइंट से सर्कल के सेंटर को ज्वाइन कर दिया। तो ये जो एंगल सबटेंड किया ना, ये आर्क एपी, एपी जो एंगल सबटेंड कर रहा है at the centre of the circle is called one radian. इसे हम क्या बोलेंगे, वन रेडियन। तो सबसे पहले ये बताओ angle AOB, angle AOB क्या हमारा two right angle, straight angle, तो एक राइट एंगल फिक्स होता है, ऐसा तो नहीं होगा ना कि राइट एंगल डिफर करेगा। राइट एंगल क्या है, one quarter of a circle, complete revolution, complete revolution fix है तो उसका क्वार्टर रिवॉल्यूशन फिक्स है, तो राइट एंगल फिक्स है, और two right angle one straight angle के इक्वल होता है तो एक स्ट्रेट एंगल भी फिक्स है। तो स्ट्रेट एंगल क्या हमारा फिक्स है, ठीक है। ओ ए ओ पी किसके इक्वल हो गया, आर के। मेजरमेंट ऑफ आर्क एपी क्या हो गया, आर हो गया। अब यहाँ पे ये थ्योरम है, तुमने नाइन्थ या टेंथ क्लास में I hope पढ़ा होगा तुमने, एक थ्योरम है नाइन्थ या टेंथ क्लास का, अ, अगर नहीं पढ़ा है ऐसे है ये सर्कल का जो चैप्टर है वो इस बार जो है टेंथ में तो दो चार पांच साल से कम कर दिया काफी, तब भी बच्चे रोते रहते हैं टेंथ के जो बच्चे होते हैं कि सिलेबस बहुत है, सिलेबस बहुत है, लेकिन आज से तुम जाओ दस साल पहले तो काफी सिलेबस था। मतलब सर्कल से ना, जो सर्कल चैप्टर है ना टेंथ में, उसमें समझो मोर देन एटी परसेंट हटा दिया है, सिर्फ ट्वेंटी परसेंट है। पहले क्या था कि उसमें बहुत सारे थ्योरम्स थे दो हज़ार चार दो हज़ार पांच में। तो अभी क्या उसमें एक थ्योरम आपने पढ़ा होगा कि since the angle at the centre, जो एंगल होता है, जो सेंटर पर जो एंगल बनता है वो क्या होता है, प्रोपोर्शनल होता है किसके, proportional to the arc subtending them. मतलब क्या है कि तुम ऐसे देखो, आर्क जो एंगल सेंटर पे बनाता है ना, उस दोनों के आर्क का रेशियो और एंगल का रेशियो ये सेम होता है, ये थ्योरम है। यहां पे क्या बोला जा रहा है, since the angle at the centre of a circle are proportional to the arc subtending them. मतलब क्या है कि ये arc AP, AP arc centre पे एंगल क्या बना रहा है, एंगल बना रहा है ना एओपी। अब ये आर्क ले लो क्या, एबी, एबी भी तो आर्क है, यहां से यहां तक लोगे तो ये एबी भी तो आर्क है, तो एबी आर्क क्या सेंटर पे एंगल बना रहा है, angle AOB. AP arc क्या बना रहा है, एंगल एओपी, और AB arc, A P B arc क्या बना रहा है, एंगल, स्ट्रेट एंगल बना रहा है सेंटर पे। तो आर्क का रेशियो और एंगल का रेशियो ये हमेशा इक्वल होता है।
यही बोला जा रहा है। किसी भी सर्कल में दो आर्क का रेशियो और जो दोनों आर्क जो सेंटर पर एंगल बना रहा है उसका रेशियो हमेशा इक्वल होता है। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, एंगल एओपी, एंगल एओपी लिखा, फिर एंगल क्या लिखा एओबी, ये तो स्ट्रेट एंगल है, एओपी इसके क्रॉस्पॉन्डिंग आर्क क्या हमारा एपी, और एंगल एओबी के क्रॉस्पॉन्डिंग आर्क क्या एपीबी, एपीबी ये हमेशा इक्वल होगा। ये थ्योरम है हमारा, इसको हमने लिखा आर्क एपी, ऐसे भी लिख सकते हैं आर्क एपीबी। अब आर्क एपी क्या है, वो तो आर है, और आर्क एपीबी क्या है, वो हाफ सर्कल है। सर्कल का पेरीमीटर क्या होता है टू पाई are, तो हाफ सर्कल क्या होगा पाई आर, तो इसको हमने पाई आर लिख दिया, आर कैंसिल हो गया तो वन अपॉन पाई हो गया। तो angle A O P, A O P किसके इक्वल हो गया one upon pi into angle A O B. ठीक है, अब ये जो एंगल ए ओ बी है, ये जो हमारा एंगल ए ओ बी है, ये कैसा एंगल है, स्ट्रेट एंगल है। स्ट्रेट एंगल कैसा है, फिक्स्ड है। पाई क्या हमारा रियल नंबर है, पाई क्या हमारा कांस्टेंट और फिक्स है, तो वन अपॉन पाई फिक्स है, एंगल ए ओ बी फिक्स है, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, स्ट्रेट एंगल अपॉन पाई। तो a straight angle upon pi, ये जो रेशियो है ना, ये एक फिक्स रेशियो है ना, तो ये किसके इक्वल मिल रहा है, एंगल ए ओ पी के। तो इसका मतलब एंगल ए ओ पी जो है वो फिक्स है। यहाँ पे तो हमने आर जो लिया है ना, ये तो कोई आर का कोई पर्टिकुलर वैल्यू तो नहीं लिया, ये तो जनरल are लिया है ना। चाहे अब आर का वैल्यू टेन सेंटीमीटर डाल दो, वन थाउजेंड सेंटीमीटर डाल दो, सबके लिए ये एंगल ए ओ पी किसके इक्वल आएगा, स्ट्रेट एंगल अपॉन पाई के इक्वल आएगा। इसका क्या मतलब हुआ, angle A O P is a fixed angle. यहां से हमें क्या पता चला, इसी को हमने एंगल ए ओ पी को क्या बोला, वन रेडियन। तो वन रेडियन किसके इक्वल आ गया, a straight angle upon pi, straight straight angle fix, pi fix, तो ये कांस्टेंट हो गया। Straight angle and pi both are constants, hence radian is a constant angle. Radian हमारा क्या है, एक कांस्टेंट एंगल है। क्यों कांस्टेंट एंगल है, because वन रेडियन किसके इक्वल आया, straight angle upon pi, straight angle भी फिक्स है, पाई भी फिक्स है, तो वन रेडियन फिक्स है, तो ये प्रूफ हो गया। इसका क्या मतलब है कि जो रेडियन होता है ना, वो सर्कल के रेडियस पे डिपेंड नहीं करता है। वो डिपेंड क्या करता है, वो रेडियस पे नहीं डिपेंड करता। रेडियन हमेशा फिक्स होगा। अगर हमने टेन सेंटीमीटर का सर्कल लिया, टेन सेंटीमीटर का आर्क कहीं पर भी काटे सर्कल के ऊपर, दोनों के एंड पॉइंट को सेंटर से ज्वाइन कर दें, एंगल क्या होगा, वन रेडियन होगा। अगर हमने हंड्रेड सेंटीमीटर का एक सर्कल लिया तो हंड्रेड सेंटीमीटर का आर्क कहीं पर भी काटे सर्कल पे, उस आर्क के दोनों एंड पॉइंट से सर्कल के सेंटर को ज्वाइन कर दिया, एंगल मेजर करेंगे, अगेन वन रेडियन होगा। ठीक है, थ्योरम नंबर टू में क्या बोला जा रहा है, ये इंपॉर्टेंट थ्योरम है, ये इस थ्योरम पे बेस्ड क्वेश्चन आएगा, ये आता नहीं है, मतलब एनसीईआरटी पे बेस्ड क्वेश्चन, तो ये इंपॉर्टेंट थ्योरम है, ध्यान से देखो। The number of radians in an angle subtended by an arc of a circle at the centre is equal to arc upon radius.
क्या बोल रहा है कि नंबर ऑफ एंगल, कोई आर्क, अब आर्क को मैं, अ, रेडियस के इक्वल नहीं बोल रहा हूं, चाहे आर्क का लेंथ कितना भी हो, कोई आर्क जो सर्कल के सेंटर पे जो एंगल सबटेंड करता है वो किसके इक्वल होता है, आर्क अपॉन रेडियस के इक्वल होता है। मतलब क्या बोला जा रहा है इस थ्योरम में कि अब हमारे पास किसी भी रेडियस का एक सर्कल दे रखा है, मान लो आर सेंटीमीटर का रेडियस का सर्कल दे रखा है, हमने कोई भी आर्क ले लिया, अब ये आर्क का लेंथ आर नहीं है, अब ये जो आर्क है जो सेंटर पर एंगल सबटेंड कर रहा है, तो ये एंगल को हमने थीटा बोल दिया, तो हमारे पास थीटा क्या होगा, आर्क लेंथ अपॉन रेडियस, ये हमारे पास रिजल्ट है। और ये थीटा क्या है, इन रेडियन, ये हमारे पास फॉर्मूला है। तो हम क्या बोलते हैं, थीटा को एल अपॉन आर बोलते हैं, एक तो ऐसे लिखते हैं या एस अपॉन आर लिखते हैं। एल क्या हमारा आर्क लेंथ है, उसको एस भी रिप्रेजेंट करते हैं, एस अपॉन आर. थीटा क्या होता है हमेशा याद रखना है, डिग्री में नहीं, ये रेडियन में। तो यही फॉर्मूला बोला जा रहा है कि नंबर ऑफ रेडियन जो एंगल होगा कहां पे, सबटेंडेड एट the centre, जो सेंटर पे एंगल सबटेंड करेगा कोई आर्क लेंथ, वो किसके इक्वल होगा, आर्क अपॉन रेडियस, रेडियस के। एक बार इसका प्रूफ कर लेते हैं। Consider a circle with the centre O and radius R. एक हमने सर्कल कंसीडर किया जिसका सेंटर क्या है ओ और रेडियस क्या है R. Let angle A O Q is equal to theta radian. A O Q को हमने क्या मान लिया, theta radian, and let arc A Q is equal to S. हमने क्या किया कि एक आर्क हमने कंसीडर किया ए क्यू, ठीक है, इस आर्क के लेंथ को हमने एस मान लिया, ठीक है, एंड, uh, इसके, इस सर्कल के रेडियस को हमने क्या मान लिया, आर। अब हमने क्या किया कि एक दूसरा पॉइंट लिया आर्क पर, पी लिया, वो पी क्या लिया, ए पी आर का लेंथ क्या ले लिया, आर ले लिया। तो अगर मैं पी और ए को ज्वाइन करूं तो ये एंगल का, अ, मेजरमेंट क्या होगा, 1 radian. And let P be a point on the arc A Q such that A P is equal to R. Then angle A O P, angle A O P क्या हो जाएगा, 1 रेडियन। अब फिर वही फॉर्मूला लगेगा, angle subtended at the centre is proportional to the arc subtending them. तो यहां पे क्या होगा बताओ, एंगल ए ओ पी, ये angle A O P upon angle A O Q ले लिया हमने। ए ओ पी के कॉरस्पॉन्डिंग आर्क लेंथ क्या है, ए पी, और ए ओ क्यू के कॉरस्पॉन्डिंग आर्क लेंथ क्या है, ए क्यू। तो इसको हमने लिखा arc A P upon arc A Q. अब angle A O Q upon angle A O P किसके इक्वल हो गया, A Q arc upon A P arc. तो एंगल ए ओ क्यू किसके इक्वल हो गया, अब तुम ऐसे देखो, ए ओ क्यू जो है ना हमारा, ये तो ये एंगल किसके इक्वल हो गया, इसको हमने क्रॉस कर दिया, A Q arc upon A P arc, ठीक है, और ये जो हमारा ए ओ पी एंगल था, ये क्या था? वन रेडियन था ना, तो इंटू वन कर दिया। इस एंगल का मेजरमेंट क्या था? वन रेडियन, तो इंटू वन कर दिया, और ये पूरा हमारा किसमें आ गया? रेडियन में आ गया। एंगल ए ओ क्यू क्या है? ए ओ क्यू, इसको हमने थीटा मान लिया, इस एंगल को हमने थीटा मान लिया, ये जो एंगल है ना ए ओ क्यू, इसको हमने थीटा मान लिया। तो यहां से हमें क्या मिल गया? ए क्यू को हमने क्या मान लिया? एस मान लिया। ए क्यू जो आर्क है ना, ये ए क्यू आर्क, इसको एस मान लिया, और ये जो ए पी आर्क है उसको आर मान लिया। तो अब देखो क्या हमें मिला, यहां पे देखो वैल्यू प्लग करो, ये ए ओ क्यू क्या हो गया हमारा? थीटा हो गया। ए क्यू आर क्या हो गया? एस हो गया। ए पी आर क्या? आर हो गया। तो और ये वन इंटू वन रेडियन, तो इसका क्या मतलब हुआ कि एंगल ए ओ क्यू किसके इक्वल हो गया? एस अपॉन are. ये बात आ रही है ना समझ में? ए ओ पी को अगर हमने राइट हैंड साइड ले गए ना, तो ए ओ पी हमारा वन रेडियन है, तो राइट हैंड साइड में आएगा तो ये पूरा रेडियन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसका मतलब जो एंगल ए ओ क्यू आएगा, जिसको हमने थीटा बोला है, ये किसके इक्वल होगा? ये रेडियन में होगा, जिसको हमने थीटा बोला है, ठीक है। तो ए ओ क्यू को हमने थीटा बोला, ए क्यू को एस बोला, तो यहां से हमें क्या मिल गया? Theta is equal to S upon R, where theta is in radian. इसको एनसीईआरटी में क्या बोलते हैं? Theta is equal to L upon R. S की जगह वो क्या यूज करते हैं? एल, एक ही बात है, ठीक है। तो ये हमारा रिजल्ट हो गया। रिजल्ट होने का इससे हमें क्या पता चला कि कोई भी अगर सर्कल ले लो, सर्कल के ऊपर कोई भी आर्क ले लो, किसी भी लेंथ का आर्क ले लो, उस आर्क के दोनों एंड पॉइंट को, को सेंटर से ज्वाइन कर दो, तो जो वो एंगल फॉर्म करेगा ना सेंटर पे, उस एंगल का मेजरमेंट क्या होगा? आर्क लेंथ अपॉन रेडियस। और वो जो एंगल आएगा वो रेडियन में आएगा, इस बात को ध्यान में रखेंगे, वो डिग्री में नहीं आएगा, ठीक है। उसके बाद क्या है हमारे पास? Relation between degrees and radian. Degree और रेडियन के बीच में क्या रिलेशन है? ग्रेड को अब भूल गए, ग्रेड बस उतना ही था। अब डिग्री और रेडियन के बीच में रिलेशन देखते हैं। अब ये बताओ, यहाँ पे हमने क्या किया, एक स्ट्रेट एंगल ले लिया ए ओ बी, ठीक है, एक हमने दूसरा एंगल लिया क्या, ए ओ पी, इसको हमने क्या बोला, आर के इक्वल बोल दिया। अब एंगल ए ओ बी किसके इक्वल है, एक स्ट्रेट एंगल है, और इस आर्क लेंथ को अगर हमने रेडियस के इक्वल लिया है तो एंगल पी ओ ए किसके इक्वल हो गया, वन रेडियन के। तो एंगल ए ओ पी हमारा क्या हो गया, वन रेडियन के। ओ ए और ओ पी किसके इक्वल हो गया, रेडियस के इक्वल हो गया। आर्क ए पी भी रेडियस के इक्वल हो गया। Angle A O B, A O B ये क्या हमारा एक स्ट्रेट एंगल है, इसका मतलब टू राइट एंगल्स है, ठीक है। फिर again we know that the angle subtended at the centre of a circle are proportional to the arc subtending them. तो इसका क्या मतलब होगा, अगेन देखो angle A O P upon angle A O B, A O P upon angle A O B किसके इक्वल होगा, ए ओ पी के क्रॉसपॉन्डिंग आर्क लेंथ क्या ए पी, और एंगल ए ओ बी के क्रॉसपॉन्डिंग आर्क लेंथ क्या हमारा, ए पी बी ठीक है? ए पी बी हमारा क्या है? दो राइट एंगल है टू राइट एंगल तो टू राइट एंगल क्या होगा? पाई आर होगा। सॉरी ए पी बी हमारा आर क्या है? आ, ये हाफ़ ऑफ़ ए सर्कल तो वो किसके इक्वल होगा? पाई आर के इक्वल होगा। एंगल ए ओ पी रहने दिया। एंगल ए ओ बी क्या हो गया हमारा? टू राइट एंगल तो एंगल ए ओ पी क्या मिल रहा हमें? Two right angle upon pi और ये एंगल ए ओ पी किसमें है? इसको हमने बोला ना वन रेडियन ये वन रेडियन हो गया। ये टू राइट एंगल को हम क्या लिख सकते हैं? वन एट्टी डिग्रीज तो ये हो गया one eighty degree upon pi तो यहाँ से हमें क्या मिल गया? पाई रेडियन पाई को हमने क्रॉस किया तो पाई रेडियन किसके इक्वल आ गया? 180 डिग्री के। तो इसका क्या मतलब हो गया कि ये एक सबसे इंपॉर्टेंट रिज़ल्ट मिला हमें pi radian is equal to 180 degree. बस इसको याद रखो, बाकी जो कन्वर्जन होता है ना पाई का रेडियन में, रेडियन का पाई में, सब इसी रिज़ल्ट से आ जाएगा। ठीक है, रिमार्क वन। पहला रिमार्क क्या है? When angle is expressed in radian the word radian is generally omitted. मतलब क्या है कि जब एंगल को हम रेडियन में बोलेंगे ना तो रेडियन जनरली जनरली क्या लिखा ही नहीं होता है। जैसे हमने बोला ना pi radian is equal to 180 degrees तो कभी भी तुम्हें ऊपर पावर सी नहीं दिखेगा, ऐसे लिखा होगा pi is equal to 180 degree. देखा जाए तो ये देखने में गलत है because यहाँ एक एंगल है और यहाँ एक नंबर है। तो एंगल तो नंबर के इक्वल नहीं हो सकता, एंगल तो एंगल के इक्वल होगा ना। तो देखने में अगर देखा जाए तो ये गलत लिखा है, लेकिन बट हमें क्या है, कन्वेंशनली हम क्या लिखते हैं, सी को ऊपर ऐसे नहीं लिखते, ठीक है। जनरली का मतलब कभी भी तुम्हें दिखेगा ही नहीं, हम ऐसा ऐसे ही लिखते हैं, pi is equal to 180 degree. इसका मतलब ये नहीं है कि पाई नंबर 180 डिग्री के इक्वल है, ये नहीं मतलब है। इसका ये मतलब है पाई रेडियन 180 डिग्री के इक्वल है, ठीक है। उसके बाद अब देख लो 180 डिग्री क्या हो गया, पाई रेडियन हो गया, तो यहाँ से 1 डिग्री क्या हो गया, 1 degree pi upon 180 radian हो गया, ठीक है। 30 डिग्री क्या हो जाएगा, 30 से हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो pi upon 180 into thirty radian, तो क्या हो गया ये पाई बाय सिक्स रेडियन। तो 30 डिग्री किसके इक्वल हो गया, पाई बाय सिक्स रेडियन। ऐसे जनरली नहीं लिखा होता, ऐसे लिखा होता है 30 degree is equal to pi by six. इसका क्या मतलब है कि 30 degree is equal to pi by six radian. Clear है ये बात। फिर 180 डिग्री पाई रेडियन के इक्वल है तो पाई रेडियन को ऐसे पाई लिखा, तो फिर वही 180 डिग्री क्या हो गया, 1 डिग्री क्या हो गया, pi upon 180 radian, ठीक है। तो 45 डिग्री क्या हो गया, 45 से दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया तो pi by four radian. Similarly 60 degree pi by three radian, 120 degree two pi by three radian, 90 degree pi by two radian हो जाएगा, 0 degree zero radian, 270 degree three pi by two radian और 360 डिग्री टू पाई रेडियन। इसको रट जाओ, किसका एंगल तुम्हें रटना है, जो भी मैंने लिखा है ना, zero degree, thirty degree, forty five degree, sixty degree, ninety degree, One twenty degree, two seventy degree, three sixty degree, इतने वैल्यूज को तुम्हें रट जाना है। जो भी मैंने बोला रट जाना है, अगर नहीं रटोगे तो खुद से ही याद हो जाएगा। जब भी हम आगे पढ़ेंगे ना ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, क्या मैंने बोला zero, thirty, forty five, sixty, ninety, one twenty, two seventy, three sixty, इसको डिग्री के क्रॉस्पॉन्डिंग रेडियन याद होना चाहिए। जैसे ही मैंने बोला थर्टी डिग्री, आप तुरंत बोलोगे pi by six radian, forty five degree pi by four radian, two seventy degree three pi by two radian, ninety degree pi by two radian, बिल्कुल याद होना चाहिए, ठीक है। अब थर्ड रिमार्क में क्या है कि पाई रेडियन किसके इक्वल है, वन एट्टी डिग्री के, तो वन रेडियन किसके इक्वल होगा, वन एट्टी अपॉन पाई। अभी हमने क्या किया था, अभी हमने जैसे बोला था कि 180 डिग्री पाई रेडियन के इक्वल है, तो वन डिग्री किसके इक्वल होगा, पाई अपॉन 180 रेडियन के। अब यहाँ पे मैं वन रेडियन निकाल रहा हूं, तो वन रेडियन क्या होगा, 180 डिग्री अपॉन पाई के इक्वल होगा। अब अगर हमने पाई का वैल्यू 22 अपॉन सेवन रखा, मैंने ऑलरेडी बताया बेसिक मैथमेटिक्स में कि पाई जो होता है वो 22 अपॉन सेवन के इक्वल नहीं होता है, ठीक है। पाई जो होता है कि रैशनल नंबर है, 22 अपॉन सेवन एक रैशनल नंबर है। हाँ, पाई के अप्रॉक्स वैल्यू को हम लिख ले सकते हैं 22 अपॉन सेवन, because जब तुम 22 को 7 से डिवाइड करोगे ना तो दो तीन डिजिट जो डेसिमल के बाद आएगा वो पाई के वैल्यू से मिलता है, दो ही तीन डिजिट तक, उसके बाद नहीं मिलेगा। उसके बाद पाई का डेसिमल नंबर कुछ और होने लगेगा और 22 अपॉन सेवन का कुछ और होने लगेगा। तो हम लोग क्या करते हैं, पाई के अप्रॉक्स वैल्यू को 22 अपॉन सेवन लेते हैं। तो 180 अपॉन twenty two into seven लिखा हमने, या पाई का वैल्यू डाल दिया, तो ये इसका अप्रॉक्स वैल्यू आ गया मिनट और सेकंड में। कैसे आ रहा है मिनट और सेकंड में वो अभी आगे बताएंगे। अब इसे कोई रटने की जरूरत नहीं है, ना ही याद रखने की जरूरत है, कभी नहीं पूछेगा कि बताओ, अ, one radian is equal to how many degree in minute and second, ऐसा कुछ नहीं पूछे कभी। अगर तुम पूछ भी लिया, ऐसे कभी आज तक पूछा नहीं है, पूछ भी लिया तो तुम इसे तुरंत कन्वर्ट कर सकते हो, मल्टीप्लाई करके डिवाइड वाइड करके तुरंत लिख सकते हो अप्रॉक्स में। ये मिनट और सेकंड में कैसे लिखते हैं ये अभी आगे बताऊंगा, ठीक है। अब 180 डिग्री क्या होता है, पाई रेडियन के इक्वल होता है, तो 1 डिग्री क्या होगा, पाई अपॉन 180 रेडियन के। फिर हमने पाई का वैल्यू डाला 22 अपॉन सेवन, इसको कैलकुलेट किया तो ये अप्रॉक्स इस रेडियन के इक्वल आ गया, ये इक्वल लिखा है, ये इतने रेडियन के इक्वल आ गया, ये कभी पूछता नहीं है, ठीक है। अब तुम्हें ये जो रिमार्क 4 है ना, ये रट जाना है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। रेडियन को जब डिग्री में करेंगे ना हम कन्वर्ट, रेडियन को डिग्री में, तो 180 अपॉन पाई से सीधे मल्टीप्लाई कर देंगे। कोई भी एंगल अगर रेडियन में गिवन होगा ना, बोला डिग्री बताओ, तो सीधे 180 अपॉन पाई से मल्टीप्लाई कर देंगे। मान लो ये pi by three radian given है, इसको मैं बोल रहा हूं कि डिग्री में बताओ, तो सीधे क्या करेंगे, pi by three into one eighty upon pi से मल्टीप्लाई करके इसको सीधे डिग्री बना देंगे, तो क्या हो जाएगा ये 60 डिग्री।
अगर ये pi by four radian given है, मैं बोल रहा हूँ कि इसका डिग्री बनाओ, तो डिग्री बताओ क्या है, तो सीधे पाई बाई फोर को पाई ये वन एट्टी अपॉन पाई से सीधे मल्टीप्लाई करेंगे, अब ये सीधे डिग्री में आ जाएगा। और अगर डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करना है, 60 डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करना है, तो क्या करेंगे, 60 को पाई अपॉन 180 से मल्टीप्लाई करेंगे, ये सीधे रेडियन में आ जाएगा। मतलब क्या हो जाएगा, पाई बाई थ्री रेडियन। ऐसे लिखो, ऐसे नहीं लिखते हैं, मैंने बोला जनरली पाई बाई थ्री ऐसे हो जाएगा, डायरेक्ट हो जाएगा। कहाँ से आ गया वो तो हमें पता है ना, पाई रेडियन किसके इक्वल होता है, 180 डिग्री के इक्वल होता है। तो 1 रेडियन किसके इक्वल होगा, 180 अपॉन पाई डिग्री के इक्वल होगा, ठीक है। और 1 डिग्री किसके इक्वल होगा, पाई अपॉन 180 रेडियन के इक्वल होगा, ठीक है। तो इसका क्या मतलब है कि अगर तुम्हें रेडियन को डिग्री में बनाना है तो किससे मल्टीप्लाई करोगे, 180 अपॉन पाई से। और अगर तुमको डिग्री को रेडियन में बनाना है किससे मल्टीप्लाई करोगे, पाई अपॉन 180 से, ठीक है। ये भी आगे बात समझ में। रिमार्क नंबर 4, ये भी रिमार्क 4 था तो ये रिमार्क 5 होगा ना यार। रिमार्क 5 में क्या है कि इसको भी रटने की जरूरत नहीं है। मतलब क्या है कि क्यों बोल रहा हूं कि बिना रटे भी काम चल जाएगा, तुरंत हम लोग देन एंड देयर निकाल लेंगे। ऐसे भी इसमें क्या बोल रहा है कि the angle between two consecutive digit in a clock is, uh, 30 degree. दो कंसेक्यूटिव डिजिट्स जो होते हैं ना एंगल, उसके बीच हमारा क्या होता है, 30 डिग्री होता है, मतलब पाई बाय सिक्स रेडियन होता है। जैसे अगर हमने क्लॉक बनाया ना यहाँ पे ऐसे करके, ये क्या होता है 12, ये क्या होता है 6, यहाँ 3, यहाँ 9, यहाँ 1, यहाँ 2, यहाँ 4, 5, ऐसे होता है ना। तो दो कंसेक्यूटिव डिजिट के इसके बीच का जो ये एंगल है ना, अगर इसके सेंटर को ज्वाइन करोगे तो ये 30 डिग्री होता है, 30 डिग्री होता है, यही बोला जा रहा है। जैसे अगर तुम 3 और 4 के बीच का एंगल ये करोगे ना तो ये 30 डिग्री होता है। ये ऑब्वियस सी बात है, क्लियर होना चाहिए, because क्या होता है 360 डिग्री को तुम किससे डिवाइड कर दो, 12 से डिवाइड करो, 30 आ जाएगा। इसी तो 360 को हमने 12 से डिवाइड करेंगे ना, तभी हमारा आंसर क्या आएगा, 30 डिग्री, ठीक है। The hour hand rotate through an angle 30 degree in 1 hour. ये भी ऐसे ऑब्वियस सी बात है। Our hand जो होता है, किसी भी वॉच का जो our hand होता है वो क्या करता है, 30 डिग्री रोटेट करता है। ऐसे ये 12 है, ये हमारा, ये 1 है, तो ये हमारा मिनट हैंड है और ये आवर हैंड है, छोटा होता है, ठीक है। तो ये क्या होगा, जब ये पूरा 360 डिग्री का चक्कर मारेगा तो ये क्या होगा, यहाँ से लेके यहाँ पे आएगा, यही होगा ना। तो क्या होगा 360, ये पूरा जब 60 मिनट में ये क्या करेगा 30 मिनट, ये, जब ये 60 मिनट होगा तो ये क्या करेगा, रोटेट करेगा, मतलब वन आवर में क्या रोटेट करेगा, 30 डिग्री। तो यही तो बोला जा रहा है इसमें, the hour hand rotate through an angle 30 degree in one hour, that is 30 degree. तो 30 डिग्री को हम क्या लिख सकते हैं in one hour, that is one upon two degree in one minute. तो ऐसे देख लो, 60 मिनट में 30 डिग्री घूमता है, 60 minute is equal to one hour, तो वन आवर में वो 30 मिनट जाता है, मतलब 60 मिनट में 30 डिग्री घूमता है, तो एक डिग्री में कितने में जाएगा, 30 अपॉन 60 डिग्री। एक मिनट में ए, वो आवर हैंड कितना मूव करेगा, 30 upon 60 degree, one upon two degree move करेगा। The minute hand rotate through an angle 6 degree in one minute. अब जो मिनट हैंड होता है ना, वो क्या रोटेट करता है, 6 डिग्री रोटेट करता है 1 मिनट में। ये तो ऑब्वियस सी बात है। 360 डिग्री रोटेट करता है 60 मिनट में, 360 डिग्री रोटेट करता है ना, 60 मिनट, एक घंटे में पूरा चक्कर मार लेता है, तो 360 डिग्री रोटेट करता है 60 मिनट में, तो 1 डिग्री कितने में करेगा, 360 upon 60, that is 6 degree. 6 degree rotate करेगा 1 मिनट में। तो ये भी हो गया हमारा रिमार्क नंबर 5, इसमें कोई डाउट नहीं है, ठीक है। अब बच्चों आ जाओ क्वेश्चंस में।